नमस्कार दोस्तों मैं वुझे स्वागत करता हूँ आप सभी दोस्तों का आपके अपने यूट्यूब चैनल दीख जोट एक बरसब जोटपूर राजिस्तान में तो दोस्तों पाइनली जिस बात का डर था वहीं हुआ एक नर्ग के साथ दो मादाओं वाला जोड़ा आप पाल भी रहा था लेकिन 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 जो मैंने हर वीडियो में बोला है जब भी एक नर्ग के साथ दो मादाओं के जोड़े के बात ही है मैंने हमेसा यहीं बोला है कि इसमें जो है वो कभी भी प्रॉब्लम हो सकती और इस तरह का जोड़ा लगाना तो सही नहीं है अलाकि मैंने जो है वो सेपरेट लगा कर एक्सपीरेंस लिया और सब कुछ सही चल रहा था लेकिन उसके बावजुद अगर आप मेरी जो इससे पहले की जो पार्ट है थर्ड पार्ट उसमें आप देखेंगे तो उसमें भी मैंने मनाई किया है कि ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें तो मना करने की दोस्तों यहीं वज़ा है कि दो फिमेलों में कभी भी फाइट हो सकती है और सब कुछ सही चल रहा था दोनों फिमेलों की बांडिंग बहुत जबरदस्ती ऐसा नहीं लग रहा था कि इनमें कुछ होगा लेकिन इस तरह की जब हम पेरिंग करते हैं तो क अभी भी कुछ भी हो सकता है और आखिर वहीं हुआ कल में जब सामके समय शेट अप में आया है तो मैंने देखा कि दोनों मादाओं की जबरदस्त जो है वो फाइट हो रही थी जो मैंने वीडियो में जो है वो कैप्चर कर ली है आपको मैं स्क्रीन पर भी दिखाऊंगा और फाइट जो है वो नॉर्मली फाइट नहीं बहुत तगडी वाली फाइट जिसमें दोनों ने अपने आपको लोहान भी किया है और उस फीमेल को मैंने जो है वो कल रात को इस से निकाल लिया था और एक पूरी रात को मैंने अलग रखा उसके बाद मैंने छोड़ा तो वो सारी क्लिप जो है अभी आपको स्कीन पर देखेंगे, लेकिन उससे पहले मैं फिर से आपके साथ तो कुछी जानकारी शेयर करना चाहता हूं, एक मेल के साथ दो मादाओं का जोड़ा, जो भी भाई लगाना चाहते या जो भी ऐसा सोच रहे हैं, तो देखें मैंने कहीं इस बार जो है मैं समय समय पर जो है वीडियो बनाता रहता हूं, हर साल जो है मैं इस टोपिक पर एक वीडियो जरूर बनाता हूं, और इस बार जो है मैंने एक पूरी सिरीज बनाई है, ये जोड़ा जो है वो कॉलोनी में ब्रीट कर रहा था, दोनों मादाओं ने एक मटक को निकालते हैं और सेपरेट चिंग्रे में इनसे ब्रीड लेकर देखते हैं कि आगे जो हैं हमें कुछ प्रॉब्लम देखने को मिलती है या नहीं मिलती है तो हर वीडियो में मैंने यहीं बोला है और जब मैंने एक नर के साथ दो मादाओं के जोड़े की बात हुई तब भी मैंने यहीं बोला है कि इस तरह की पैरिंग जो है वो सकसेज नहीं हो सकती कभी भी उसमें प्रॉब्लम हो सकती है और जब एक मादा दो अलग-अलग मट्कियों में जब अंडे देती है तब प्रॉब्लम होने के चांसे ज्यादा और यह सब होता है कॉलोनी ब्रीडिंग मे कॉलोनी ब्रीडिंग में यह सब जो है वो कॉमन है कई बार होता है एक मेल जो हो तीन मादा ओं के साथ जोड़ा लगा लेता है लेकिन ऐसे में जो है ब्रीडिंग पर इसका असर पड़ता है तो उनके साथ प्रॉस होती है और वो मादा है जब अंडे दे दbernagen तो आंडों म वो क्रफिर बज्री तो तो नहीं को मिलता है कि भज़्री तो में बच्चेयों को जो पालने का सबसे जर्दा काम होता है वो नर्व का ही होता है नर बच्चों को भी फीड करवाता है और फीमेल को भी दाना खिलाता है तब फीमेल भी सपोर्ट में वो भी बच्चों को पालती है और मेल भी बच्चों को डारेक्ट दाना खिलाता है तो इसमें बच्चों को जो पालने का 90% काम होता है वो नर का होता है और अगर किसी है वो मसले होना स्टार्ट हो जाते हैं तो आप सभी के सामने हैं लाइव आप देख रहे हैं कि सब कुछ सही चल रहा था और आखिर जो है फाइट हुई और तगड़ी वाली फाइट हुई तो चलिए अब आप देखिए फाइट कैसी हुई स्कीन पर मैं जो है वो वीडियो चला देता हूं आप देखिए इस फीमेल को मैंने जो है वो अलग भी किया एक रात और सेकिंड मॉर्निंग में आज मैंने फीमेल को जो है वो छोड़ा है पिंग्रे में और अभी तक जो है वो वापस इनकी फाइट नहीं हुई है तो आगे देखते हैं क्या होगा जो भी होगा अपडेट में आपको देता रहूंगा तो चली आप यह वीडियो क्लिप को देखिए तो यह देखें दोनों मादाओं को आपको देखें पाइट हो रही है जैसे ही मैं सेट अप में आया तो सीधी नजर मेरी इस पिंजरे पे ही पड़ है जब दो मादाओं में इस तरह से फाइट होना सुरू हो जाती है तो फिर उन्हें अलग करना ही इसका हल होता है लेकिन देखते हैं कि हम क्या कर पाते हैं क्योंकि दोनों मादाओं की बांडिंग भी स्ट्रॉंग है स्ट्रॉंग रही है आप सभी ने देखा यह तो यह द देखें मादा जब मटकी में जा रही है तब दूसरी मादा जो है इसे बगाने में लगी है और फाइट भी हो रही है तो एक मादा को पकड़ा मैंने और अलग पिंजरे में डाला तो अभी मैं पकड़ रहा हूं इस मादा को तो इस मादा को देखें आख के उपर चोंट ल अब दिखाता हूँ आपको अच्छे से ये देखें आख के उपर भी और पंजे में भी चौट लगी है तो इस मादा को जो है हम अलग पिंजरे में अभी डाल देंगे और पूरी रात इस पिंजरे में ही रहेगी ये मादा फिर सुबा एक बार फिर हम छोड़के देखेंगे कि दोनों मादाओं में फाइट होती है या नहीं होती है तो अभी ये सुबा का टाइम है सुबा मैंने सौट फूड दिया है और सौट फूड देने के साथ ही इसको हम पिंजरे में छोड़ेंगे ताकि माइंड जो है वो दोनों का डाइवर्ट हो जाए ये फिमेल पूरी राज जो है वो इस पिंजरे में रही है तो गूकी भी होगी प्यासी भी होगी तो इसका फोकस तोड़ा खाने पर जाएगा फाइट की तरफ ना जाकर ये हमारी सोच है बाकी देखते हैं क्या होता है फाइट होती है या नहीं होती है तो मैंने इसको पिंजरे में छोड़ यह देखे और फिर सोड़ फूट जो हमारा सोड़ फूट है आज का यह देखे फिलाल तो दूसरी मादा मटकी में है यह देखे मेल बार है और यह रख देते हैं जल्दी से हम इनका आज का सोड़ फूट ये पालक दिया है मैंने जो की फैवरेट होता है इनका तो देखें एक मेल और एक फी मेल खाने के लिए आ गई है तो देखते हैं दूसरी वाली मादा क्या करती है अब आप देखें अक्टिविटी देखें आप दोनों मादा एक स्टूस्च मिला रह很好 Sweet चैवरे इंक अब दोनों मादा आई जो है वो पाला क्या कौरी ए और ये देखें फिर से थोड़ी नोग जोख हुई और फिर से अक्टिविटी देखें आप फिर से स्टूस्च मिला रह今年 मानों बॉन्डिंग इनकी बहुत स्ट्रोंग हो और इनके बीच कुछ हुआ ही नहीं है यह देखें यह देखें पिर से नॉर्मल है सब कुछ तो अभी तक तो ठीक है मेरी नजर पूरी इन पर रहेगी देखते हैं क्या होता है तो दोस्तों आप सभी ने वीडियो में देखा किस तरीके से कितनी जबरदस्त और तगड़ी वाली फाइट दोनों मादाओं में हुई है मट्की में भी जब मादा जा रहे है दोनों तब भी एक मादा जो है वो दूसरी मादा को जो है वो मट्की में आने नहीं दे रही है और मट्की में भी जबरदस्त फाइट हो रही ह सुक्र इस बात का है कि बच्चों को इन्होंने अभी तक जो है वो नुक्सान नहीं पोचाया है आगे देखते हैं क्या होता है जो भी होगा आप सभी के सामने होगा तो उमीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो को आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा कमेंट चीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लिजिएगा तो जयाज़ दीजिए मिलते हैं बहुत जल देखो और नए वीडियो नए टोपिक के साथ